हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम प्रभात कुमार है और मैं आपको अपने चैनल Shuprabhat87 पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग Sharing and caring का क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं, क्योंकि मैंने इसका ऑलरेडी जो है हिंदी एक्सप्लेनेशन अपलोड कर दिया है और, और ये जो है रेनबो Class 6 का <clears throat> लेसन नंबर 1 है। एक्चुअली ये ओल्ड बुक है, शायद हो सकता है नए वाले में कोई और लेसन हो। तो चलिए इसके सबसे पहले क्वेश्चन को देखते हैं। इसका जो क्वेश्चन है वो ये है कि what did the mango tree and the banyan tree do all the all day long. ठीक है, तो यहाँ देखिए मैंगो ट्री और बनियान ट्री पूरे दिन क्या करते थे। ठीक, तो ये जो है यहाँ पर दिया गया है, तो आपको पढ़, आ, इसके आंसर को चलिए हम लोग देखते हैं, क्योंकि मैंने बता दिया कि क्वेश्चन कर रहा है कि आम का पेड़ और बरगद का पेड़ पूरे दिन क्या करते थे। तो इसका आंसर चलिए देखते हैं। तो जो आंसर है वो ये है कि the mango tree and the banyan tree, आम का पेड़ और बरगद का पेड़ talk to each other, each other all day long. ठीक है, तो जो आम का पेड़ और जो बरगद के पेड़ थे वो आपस में दिन भर एक दूसरे से बात किया करते थे। यहाँ देखिए जो सेकंड नंबर वाला क्वेश्चन है वो ये है कि, uh, why did the mango tree, why did the mango tree want to drive away the animals. ठीक है, जो आम का पेड़ था वो जानवरों को क्यों भगाना चाहता था। तो इसके आंसर को चलिए देखते हैं। तो जो इसका आंसर है वो ये है कि बिकॉज, क्योंकि द टाइगर्स, ठीक है, जो, अ, टाइगर्स थे, रोर, आर ओ ए आर है, ठीक है, रोर लाउडली, वो जोर जोर से दहाड़ते थे, एंड स्मेल बैड, और जो उनकी, उनके शरीर से काफ़ी बुरा स्मेल आता था, मतलब बिल्कुल वो बदबू देते थे। सो, इसलिए ही ड्राइव अवे, इसलिए वो उन्हें भगाना चाहता था। सो ही वांट्स, ठीक है, एक बात बता दूं, बहुत सारे लोग अगर यहाँ पर, यहाँ तक भी लिख लेते हैं, जैसे because the tigers roar loudly and smell bad, यहाँ तक भी अगर कोई लिख लेते हैं तो वो भी पूरी तरह से सही है। या फिर अगर आ-, आप आगे अगर और लिखना चाहते हैं तो आगे भी ये पूरी तरह से सही है, ऐसी कोई बात नहीं है, यहाँ तक भी सही है और जो है यहाँ इसके आगे भी अगर आप लोग लिखते हैं तो सही है। क्योंकि यहाँ पर देखिए लिखा गया है कि जो आम का पेड़ था वो जानवरों को क्यों भगाना चाहता था, तो क्योंकि टाइगर्स जोर जोर से, अ, रोज वहाँ पर दहाड़ते थे और उनके बदन से बेकार खुशबू आती थी, इसलिए वह उन्हें भगाना चाहता था। ठीक है, ये वांट्स है, अ, वांट है, डब्ल्यू ए एन टी। ठीक है, अब चलिए इसके अगले क्वेश्चन को अध्ययन करते हैं।
यहाँ देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो ये है कि what did the banyan tree say, यानी बनियान ट्री ने क्या कहा, जो बरगद का पेड़ था उसने क्या कहा। तो क्वेश्चन ये है सी नंबर वाला कि the banyan tree said, banyan tree यानी बरगद के पेड़ ने कहा दैट की do not drive away, do not, do not drive away them, ठीक है। या फिर इसको अगर हम लोग यहाँ पर भी लिख लेते हैं कि do not them drive away तो भी बिल्कुल सही है। इस देम को हम लोग अगर यहाँ ला लेते हैं do not drive them again, ठीक है, तो भी पूरी तरह से सही है, ओके। या फिर अगर ये वहाँ पर है तो भी कोई उसमें गलती नहीं है। वी नीड ईच अदर, हमें एक दूसरे की आवश्यकता है। वी मस्ट लीव टुगेदर, और हमें साथ साथ अवश्य रहना चाहिए, हमें साथ साथ रहना चाहिए। तो जब बरगद के पेड़ ने उस, आ, क्या बोलते हैं, आम के पेड़ से कहा तो शायद उसमें कुछ सद्बुद्धि आई, इसलिए उसने समझाते हुए कहा कि, आ, कि तुम उन्हें भगाओ मत, हमें एक दूसरे की आवश्यकता है और हमें एक दूसरे को, हम एक, हम एक दूसरे को साथ साथ रहना चाहिए, ठीक। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर मैं एक बार फिर से समझा दूं कि जो लिखा गया है द बनियान ट्री सेड, बरगद के पेड़ ने कहा दैट कि I do not, that do not drive them, do not drive away them, ठीक है, कि उन्हें भगाओ मत। वी नीड ईच अदर, हमें एक दूसरे की आवश्यकता है। वी मस्ट लीव टुगेदर, और हमें साथ रहना चाहिए। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो ये है कि who come, who came there the next day, ठीक है, who came there the next day, वहाँ अगले, अगले दिन कौन आया, यानी उस आम के पेड़ के पास वहाँ अगले दिन कौन आया। तो आंसर देखिए टू वुड कटर्स, ठीक है, दो लकड़हारे, सॉरी हाँ दो लकड़हारे मतलब लकड़ी काटने वाले, यहाँ पर कटर है बस कटर्स है, ठीक है। तो two wood cutters came there next day, ठीक है। तो वहाँ पर जो ये डी ए वाई डे लिखा गया है, तो वहाँ पर अगले दिन जो है दो लकड़हारे वहाँ पर आए। तो two wood cutters came there next day, ठीक। अब चलिए इसके आखिरी क्वेश्चन को देखते हैं कि उसमें क्या बताया गया है। तो जो ये उसका आखिरी क्वेश्चन है वो ये है कि why did the wood cutters choose to cut mango tree. अच्छा, लकड़हारों ने उस आम के पेड़ को क्यों चुना काटने के लिए, यानी लकड़हारे जो थे उन लोगों ने आम के पेड़ को काटने को क्यों चुना।
तो जो आंसर है वो यहाँ से है, क्योंकि आप लोग जानते ही हैं कि वहाँ पर उस आम के पेड़ ने उन जानवरों को भगा दिया था, तो शायद वहाँ पर जगह खाली पड़ी पड़ी थी पूरी तरह से, तो इसलिए जो जानवर थे वो वहाँ पर नहीं थे, तो उनके न होने की वजह से जो लकड़हारे थे उस आम के पेड़ को काटने के बारे में सोचते हैं। तो शायद उसी तरह का कुछ आंसर है। चलिए उसके आंसर को देखते हैं। तो यहाँ पर है बिकॉज, क्योंकि there were no no any wild animal, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर कोई भी जंगली जानवर नहीं थे, वहाँ पर कोई भी जंगली जानवर नहीं थे। सो, इसलिए ही choose he choose to cut, इसलिए उसने चुना काटने के लिए, ये टी है, ठीक है, choose to cut the mango tree, ठीक ना। तो वहाँ पर कोई भी जंगली जानवर नहीं थे, इसलिए उसने जो है उन लोगों ने, उन लकड़हारों ने उस आम को पेड़ को काटने के बारे में सोचा। चलिए अब अगली एक्सरसाइज क्या है वो देख लेते हैं। जो अगली एक्सरसाइज है वो ये है कि tick the right sentence sentences and false the wrong sentences, ठीक है। तो उस कहने का मतलब ये है कि जो सही सेंटेंस है उस पर सही का टिक लगाना है और जो गलत सेंटेंस है उस पर गलत का टिक लगाना है। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं, the mango tree sorry the banyan tree wants to drive away the animals, जो बरगद का पेड़ था वो जानवरों को भगाना चाहता था। तो आपने मन से आप सोचकर बताइए, क्या जानवर जो बरगद का पेड़ था क्या उन्हें भगाना चाहता था? तो गलत, ये ऑप्शन जो है गलत है, क्योंकि बरगद का पेड़ जो है उन्हें भगाना नहीं चाहता था, तो इसलिए हम यहाँ पर क्रॉस यानी गुणे का चिन्ह यानी गलत का चिन्ह लगाएंगे। यहाँ देखिए अगला जो बी नंबर वाला है वो ये है कि there was a demon in the mango tree, यानी आम के पेड़ पर एक भूत थे। तो एक्चुअली ये भी जो है पूरी तरह से गलत है, ये फॉल्स है। The banyan tree the banyan tree was a warrior, ठीक है, जो आ, क्या बोलते हैं वाइजर, वाइजर का मतलब होता है बुद्धिमान, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए the banyan tree was a wiser, तो ये ऑप्शन जो है वो पूरी तरह से सही है। नेक्स्ट है कि tree trees and animals need to each other, पेड़ और जानवरों को एक दूसरे की आवश्यकता है, तो ये ऑप्शन भी पूरी तरह से सही है, ठीक है। अब यहाँ पर जो ये वर्ड्स पावर दिखाई दे रहा है जिसमें लिखा गया है write in your notebook the names of five, ठीक है। तो जो है यहाँ पर वर्ड पावर में ये हालांकि एक्सरसाइज जो है उतनी ज़रूरी है नहीं, पर अगर आप लोग चाहें तो लिख सकते हैं। यहाँ पर राइट इन योर नोटबुक अपने कॉपी में लिखना है द नेम्स ऑफ फाइव, ठीक है। पांच लिखना है, जैसे पांच जानवरों का नाम, पांच पेड़ों का नाम, पांच चिड़ियाओं का नाम, और जो यहाँ पर देखिए इंसेक्ट्स का नाम, जैसे पांच पांच करके इन सभी चीज़ों का नाम लिखना है, ठीक है। तो इसको आप लोग, हालांकि ये कराया नहीं जाता स्कूलों में, तो इसको आप लोग चाहें तो इसको ड्रॉप कर सकते हैं। तो आई होप कि ये जो Sharing and caring का जो क्वेश्चन आंसर था वो आप लोग को समझ में आया होगा और इसमें कोई भी किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी। तो मिलते हैं इसके अगले लेसन के वीडियो में, और तब तक के लिए वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ये आप हमें कमेंट में बताइएगा। और वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।